Hello viewers, welcome back to my YouTube channel and I am back with another video. ये वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि एक वीडियो इस तरीके का बना रहा हूँ मैं कि हमारे पास जितने भी दिन भर में कॉल्स आते हैं, एक दिन में कम से कम 100 से 150 कॉल हमारे पास आते हैं कि सर हमने हमें T-Shirt Printing का जो बिज़नेस है वो स्टार्ट करना है, तो हमारे लिए कौन सी मशीन हमारे लिए बेहतर रहेगी। हमारे पास मशीन की वैरायटी भी बहुत है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वैरायटीज़ भी अपने पास काफ़ी अवेलेबल हैं। तो लोग पूछते हैं सर मैं नया हूँ बिज़नेस में, मेरे को नहीं पता कि प्रिंटर कौन सा चाहिए, मशीन कौन सा आपको, आप क्योंकि आपके हम जो कैटलॉग शेयर करते हैं हमारे नंबर्स पे, आप हमें व्हाट्सएप पे हाई हेलो का जो मैसेज करते हैं उसमें हमें कैटलॉग हमारी तरफ से आपको शेयर किया जाता है, जिसमें आपको हमारी जितनी भी यहाँ पे रेंज आप देख रहे हैं मटीरियल की, मशीन की, टी शर्ट्स वगैरह की, वो सारी की सारी अवेलेबल रहती हैं। अब उस टी शर्ट, अब उस कैटलॉग के अंदर क्या होता है, लोग बाग मशीन्स देखते हैं, लोग मशीन्स देखते हैं काफ़ी कि सर 5 in 1 है, 5 in 1 premium है, उसमें आपका अलग अलग तरीके का मशीन है, तो हम कौन सी मशीन ले, कौन सी मशीन हमारे लिए बेहतर रहेगी, तो उनके लिए ही वीडियो में ये बना रहा हूँ। देखिए, अगर आप फ्लैट आइटम, अगर आप पूरा का पूरा बिजनेस करना चाहते हैं, पूरा का सेंस है मेरा, अगर आप कुशन प्रिंट करना चाहते हैं तकिए, तो वो अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं, कैप्स प्रिंट करना अगर आप चाहते हैं, इस तरीके के शिपर्स अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं, बॉटल्स वगैरह अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं, इस तरीके के ग्लास फ्रेम, ये सारे एक्रेलिक के आइटम है, ये ग्लास फ्रेम अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं, एमडीएफ के फ्रेम प्रिंट करना चाहते हैं, मतलब जितनी भी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही हैं, अगर आप वो सारी की सारी चीज़ें, T-Shirt वगैरह आप प्रिंट करना चाहते हैं, अगर आप सारी की सारी चीज़ें प्रिंट करना चाहते हैं, तो आपके लिए जो मशीन की रिक्वायरमेंट पड़ती है उसको बोलते हैं हम 5 in 1, 5 in 1 combo heat press machine हम उसको बोलते हैं। अब 5 in 1 combo heat press machine में आप कर क्या कर सकते हो, इस मशीन से आप सारे के सारे फ्लैट आइटम्स प्रिंट कर सकते हो। फ्लैट आइटम का मतलब है जितने भी आपके बिल्कुल सीधे आइटम होते हैं वो सारे के सारे आप इस मशीन से प्रिंट कर सकते हो। इसी मशीन के साथ आपकी 4 अटैचमेंट एक्स्ट्रा आती हैं। इससे आप मग कर सकते हो, इससे आप बोतल कर सकते हो, इस मशीन से आप कैप प्रिंट कर सकते हो, और ये मशीन जो होती है इससे आप प्लेट प्रिंट कर सकते हो। ठीक है जी, ये मशीन होती है आपकी 5 in 1। अब 5 in 1 में जो मशीन होती है उसमें भी अपने पास वैरायटीज बहुत हैं। 5 in 1 machine तो हो गया, चलो प्रिंटिंग तो वो कर देगा, लेकिन 5 in 1 की क्वालिटी, किसी में प्लास्टिक की अटैचमेंट्स होती है, किसी में मेटल की अटैचमेंट होती है, किसी में मीटर ऑटोमेटिक होता है, किसी में मीटर बहुत मैनुअल होता है। ठीक है, जैसे 5 in 1 ये है, ये 5 in 1 ही है, लेकिन इस 5 in 1 में एक्स्ट्रा चीज़ क्या है आपकी स्लाइडर, इस तरीके से आप स्लाइड कर सकते हो। तो ये पूरी की पूरी स्लाइड में प्रीमियम है। ठीक है जी, प्रिंटिंग की क्वालिटी आपकी सेम रहनी है, किसी चीज़ में फ़र्क नहीं आना, टाइमिंग में भी फ़र्क नहीं आएगा, सिर्फ फ़र्क आएगा तो सिर्फ और सिर्फ मशीन की क्वालिटी में, प्रिंटिंग की क्वालिटी में फ़र्क नहीं आता। सिर्फ 5 in 1 slider machine अगर आप लेते हैं तो, और नॉर्मल मशीन लेते हैं तो आपका सिर्फ मशीन की क्वालिटी में फ़र्क आएगा। ये मेटल का मशीन है, बहुत हैवी वेट है। और ये दूसरा आप स्लाइडर मशीन भी देख सकते हैं, ये मशीन भी हमारा स्लाइडर है, इससे थोड़ा सा लो क्वालिटी का है, लेकिन परफेक्ट है मशीन। ये भी ऐसा नहीं है कि बेकार मशीन है। मशीन की ड्यूरेबिलिटी की बात करूँ सारियों की तो कोई ड्यूरेबिलिटी नहीं है, 4 से 5 साल आराम से चलती है। ठीक है, तो उसकी आप चिंता करने की भी आपको जरूरत नहीं है। मीटर वगैरह फूकता है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है तो वो आपको रिप्लेस हो जाता है। मीटर वगैरह अगर आपको लेना है तो वो मीटर भी आप ले सकते हैं हमारे से। ये एक आई है आपकी नॉर्मल 5 in 1 की प्रीमियम।
वो वाली मशीन जो आप स्क्रीन पहले मैंने दिखाई वो 5 इन 1 ही है, लेकिन थोड़ा सा मीडियम क्वालिटी का है, ठीक है जी। अब इस मशीन की बात करूँ तो ये वाला भी 5 इन 1 ही है, लेकिन ये मशीन थोड़ा सा प्रीमियम क्वालिटी का है। प्रीमियम किस सेंस में बोल रहा हूँ कि क्वालिटी उसका अच्छा है, मेटल वगैरह का इस्तेमाल आपका अच्छा हो रहा है। तो 5 इन 1 मशीन की बात करूँ तो 5 इन 1 मशीन भी अपने पास 3 से 4 तरीके की होती है, ठीक है। अगला मशीन की बात करूँ तो ये वाली मशीन, ये है आपकी heavy duty 5 in 1 machine, ठीक है जी। इसमें क्या होता है, मीटर वगैरह इसमें सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में चलता है और ये पूरी की पूरी ऑटोमेटिक होती है। बाकी की ये चारों पांचों मशीनें, ये नॉर्मल जो 5 इन 1 थी, ये आपकी सारी की सारी मशीनें मैनुअल होती हैं। ये वाली मशीन आपकी ऑटोमेटिक होती है। इसमें फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में आप काउंट जो आपका टेम्परेचर यूनिट्स होती हैं उसमें आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है जी। अगला आता है आपका double station machine, double mug station की मशीन है ये। इसमें आप एक साथ दो मग इजीली प्रिंट कर सकते हैं। फिर आपकी आती है शिपर, इसमें आप बोतल बोतल प्रिंट करना चाहें तो बोतल प्रिंट कर सकते हैं। अभी काफ़ी लोगों के दिमाग में ये डाउट आएगा कि सर अलग से हम शिपर मशीन क्यों लें जब शिपर बोतल वगैरह हम इससे प्रिंट कर सकते हैं। देखिए मैं बताता हूँ आपको, अगर आप शिपर प्रिंट करेंगे इस मशीन से, एक शिपर मैं उठा के दिखाता हूँ, अगर आप इस शिपर को इस मशीन से प्रिंट करेंगे तो आप आधा ही कर पाओगे। पहले आपको आधा पोर्शन प्रिंट करना पड़ेगा, फिर आपको दूसरा आधा दोबारा करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप शिपर मशीन लेते हैं तो ये पूरा का पूरा जो शिपर है वो सारा का सारा पूरा का पूरा शिपर मशीन में आपका आ जाता है। तो वन टाइम में आपका हो जाता है, 120 सेकंड के करीब रखता है। टेम्परेचर टाइमिंग भी हमारी तरफ से आपको शेयर कर दी जाती है। 5 इन 1 मशीन का आपका डाउट I hope clear हो गया हो कि 5 इन 1 मशीन आपको तब लेनी पड़ेगी जब आप ओवरऑल सारी चीज़ें आप प्रिंटिंग करना चाहते हैं, ठीक है जी। अगर आप बात करूं, अगर आप 5 इन 1 अगर आप लेते हैं तो उसके साथ प्रिंटर कौन सा लगता है, L one thirty, F one thirty, L eight zero five, L one eight double zero, L one three double zero, सारे के सारे एप्सन के प्रिंटर हैं। L one thirty, F one thirty, L one eight double zero, L one three double zero, L eight zero five, वो सारे के सारे एप्सन के प्रिंटर है। कोई 6 कलर का है, कोई 4 कलर का है, जिसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि आप एल एक सौ तीस लेंगे तो क्या एडवांटेज है, एफ एक सौ तीस लेंगे तो क्या एडवांटेज है, उसका वीडियो आप जाके हमारे चैनल पे देख सकते हैं, ठीक है जी। 5 इन 1 मशीन का आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया। इधर आइए आप, अब आपको दिखाता हूं मैं आपको ये वाली मशीन 16 बाय 24। अगर आप सिर्फ T-Shirt प्रिंटिंग की मशीन यूज कर रहे हैं, सिर्फ T-Shirt प्रिंट करना चाहते हैं तो आप ये वाली मशीन ले सकते हैं 16 बाय 24 की। 16 बाय 24 इंच 220 वोल्ट की मशीन है। सिर्फ और सिर्फ फ्लैट आइटम आपके प्रिंट करेगी। अगर आपको फ्लैट आइटम मतलब जैसे T shirt, mobile cover, frame print करना है, वो कर क्या नहीं सकती, बोतल नहीं प्रिंट कर सकती और आपके मग प्रिंट नहीं कर सकती। जो भी घुमा हुआ आइटम होते हैं, जो गोल आइटम होते हैं, वो आप इस मशीन से प्रिंट नहीं कर सकते 16 बाय 24 की अगर आप सिंगल मशीन लेते हैं। फिर आती है आपकी 15 बाय 15 की। ये वाली मशीन 15 बाय 15 की होती है। उस मशीन में और इस मशीन में सिर्फ और सिर्फ साइज का अंतर है, बाकी कोई अंतर नहीं है। अगर आप वो वाली हेड प्रेस मशीन लेते हैं, ओपन माउथ मशीन भी बोलते हैं उसको, 16 बाय 24 की Heat Press Machine भी बोलते हैं उसको। अगर आप 16 बाय 24 की मशीन लेते हैं या 15 बाय 15 की नॉर्मल मशीन ये लेते हैं आप, तो उसके लिए आपको मग प्रिंट नहीं कर सकते, बोतल प्रिंट नहीं कर सकते, कैप प्रिंट नहीं कर सकते, प्लेट प्रिंट नहीं कर सकते, टाइल कर सकते हो, फ्लैट आइटम सारा कर सकते हो, टी शर्ट कर सकते हो, बच्चों के बैग कर सकते हो, सारे के सारे फ्रेम्स वगैरह कर सकते हो, आप यहाँ पे ग्लास फ्रेम कर सकते हो, कुशन तकिए कर सकते हो, टी शर्ट कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें आप पंद्रह बाय पंद्रह, सोलह बाय चौबीस में कर सकते हो। देखो समझाता हूँ आपको ईजी लैंग्वेज में। ये वाला मशीन है 5 in 1 और ये वाले अटैचमेंट चार हैं। जो ये सिर्फ ये, इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ये इन चारों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो ये मशीन प्रिंट करेगी ना वही प्रोडक्ट आपके सोलह बाई चौबीस और पंद्रह बाई पंद्रह करेगी। लेकिन जो ये आइटम एक्स्ट्रा प्रिंट करेंगे हर प्रोडक्ट को, वो आइटम वो पंद्रह बाई पंद्रह और सोलह बाई चौबीस की मशीन नहीं प्रिंट कर सकती। ठीक है जी, वो आपका हो गया। अगली आती है मग। काफ़ी लोग ये बोलते हैं सर मग मग प्रिंट करना है हमने, तो हमें कुछ और चाहिए ही नहीं। आपको प्रिंटर की रिक्वायरमेंट फिर भी पड़ेगा, ठीक है, सिर्फ मशीन का आपका डिफरेंस आएगा। उसमें आपको क्या करना है, उसमें आपको ये वाली मशीन आप दिखा सकते हैं, ये मग मशीन होती है, एक मशीन पीछे रखिए मैं दिखा देता हूँ उठा के आपको। मग मशीन से अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो ये वाली mug machine, single mug press लेके आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ये सिंगल है, इसमें क्या है, सिर्फ आपको मग मग प्रिंट कर सकते हो, एक मग और डबल वाला तो मैंने आपको बताया कि डबल मग आप किससे प्रिंट कर सकते हैं। T-Shirt printing का बिजनेस, देखिए T-Shirtprinting business स्टार्ट करने के लिए आपको एक मशीन हीट प्रेस, एक प्रिंटर और एक सब्लिमेशन, क्या नाम है, इंक, सब्लिमेशन इंक, और आपको टेप और आपको पेपर की रिक्वायरमेंट पड़ती है। दोबारा बता देता हूँ, sublimation printing, T-Shirt printing का बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको एक Sublimation machine की जरूरत पड़ेगी, सब्लिमेशन प्रिंटर की जरूरत पड़ेगी, सब्लिमेशन इंक की जरूरत पड़ेगी, सब्लिमेशन टेप की जरूरत पड़ेगी और सब्लिमेशन पेपर की। ये पांच चीज बेसिक होती हैं अगर आप T-Shirtprinting का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। अगर आप मशीन दूसरी लेते हैं तो वो चार चीज़ें तो फिर भी ज़रूरत पड़ेगी आपकी, इंक, टेप, पेपर और प्रिंटर, वो चार चीज़ें तो आपको पड़ेगी पड़ेगी। डिपेंड करता है आप मशीन कौन सी लेना चाहते हैं, 5 in 1 लेना चाहते हैं, कॉम्बो लेना चाहते हैं, या सोलह बाई चौबीस, पंद्रह बाई पंद्रह, या फिर मग प्रेस। ठीक है, अब आती है अगली मशीन हमारी बैज मशीन। बैज मशीन का क्या, क्या, क्या काम होता है, आपने इलेक्शंस वगैरह में देखे होंगे, इस तरीके की बैज मशीन होती है। यहाँ पे आप दिखाइए आके, ये बैज मशीन इसको हम बोलते हैं। इसमें क्या होता है, बैज प्रिंट होते हैं, जैसे इलेक्शंस वगैरह में आपने देखे होंगे बैज, वो उस तरीके के बैज आप इस मशीन से प्रिंट कर सकते हो। फिर अगली आती है आपकी three D vacuum machine. Three D vacuum machine में क्या होता है advantage, three D vacuum machine में एक साथ आप 10 से 15 मग प्रिंट कर, 10 से के करीब मग आप प्रिंट कर सकते हैं, लेकिन आप उसमें टी शर्ट नहीं कर सकते। थ्री डी वैक्यूम मशीन में और इस 5 in 1 मशीन में फ़र्क बता देता हूँ क्या है। थ्री डी इसमें कपड़ा कर सकते हो, फैब्रिक कपड़ा कर सकते हो, लेकिन उसमें आप कपड़ा नहीं कर सकते, सिर्फ इतना ही डिफरेंस है। ठीक है, कपड़ा इसमें कर सकते हैं, उसमें कपड़ा नहीं कर सकते। फिर ये आती है हैवी ड्यूटी। हैवी ड्यूटी का वही मशीन है जो मैंने आपको बताया था, रेड कलर वाला जो वाला मैंने आपको दिखाया था, उधर आप दिखाई, ये वाला मशीन जो है वो अगर आप मैंने आपको दिखाया था तो उसी का सिर्फ कलर का डिफरेंस है, तो ये भी आपको मिल जाएगी। अभी काफ़ी लोगों को क्या होता है कि सर मेरे को छोटी प्रिंटिंग करनी है, बहुत छोटी इतनी सी, तो बड़ी मशीन लेके क्या करूँगा, तो उसके लिए हम जो मशीन लेके आए हैं वो है आपकी सिक्स बाई सिक्स इंचज़ की लेबल प्रेस मशीन। ठीक है, लेबल हीट प्रेस मशीन हम इसको बोलते हैं। इससे आप छोटे से, यहाँ पे आपको मैं खोल के दिखा देता हूँ, खोल के ये देखिए छः बाई छः इंची की ये मशीन है, छः बाई छः इंची का आप प्रिंट इस पर कर सकते हैं। फिर आपकी आ जाती है यहाँ पे shipper machine, shipper printing machine, बोतल प्रिंट, मतलब जिसमें बोतल होती है, सिर्फ अगर बोतल प्रिंट करना चाहते हैं तो आप इसमें शिपर की मशीन परचेज कर सकते हैं, ठीक है जी। अभी मटेरियल की बात करूँ तो मटेरियल भी आप देख सकते हैं, अपने पास मटेरियल भी सारा का सारा मिल जाएगा। कुशन अगर आपको फ्रेम चाहिए तो फ्रेम भी आपको देखने को मिल रहे हैं स्क्रीन पे, सारे के सारे फ्रेम आपको मिलेंगे, फ्रेंड्स के, प्रिंसेस के, स्वीट हार्ट के, लव के, my love, happy birthday, happy anniversary के, सारे के सारे फ्रेम आपको अपने पास अवेलेबल मिल जाएंगे। ये जो प्रोडक्ट होता है ना, ये एमडीएफ होता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी प्रोडक्ट पे आप प्रिंट कर सकते हो। काफ़ी लोग ये भी बोलते हैं कि सर मैं चप्पल पे प्रिंट कर सकता हूँ, कि शूज़ वगैरह पे प्रिंट कर सकता हूँ, तो ये मशीन उनके लिए नहीं है। ये मशीनें जो हैं हमारे पास वो हैवी ड्यूटी नहीं है कि आप इस कमर्शियल पर्पज़ में यूज़ नहीं कर सकते। सभी डोमेस्टिक पर्पज़ की मशीन है, कमर्शियल पर्पज़ की मशीनें अलग होती हैं। अगर आपको मोबाइल कवर आके प्रिंट करना है तो भी आप इन मशीन को लेकर मोबाइल कवर पे प्रिंट आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर बात करूँ इसमें, देखिए अगर आपको मैं ये फ्रेम उठा के दिखाऊं तो ये एमडीएफ फ्रेम होता है। अगर आपको ये प्रिंट करना है तो आपको कैसे करना पड़ेगा, ये आपको अलग अलग पार्ट्स में मिलेगा। अलग अलग पार्ट में कैसे मिलेगा आपको, यहाँ पे आप देख सकते हैं एमडीएफ का पूरा का पूरा, ठीक है। इसमें एमडीएफ आपका अलग आता है, एमडीएफ अलग आता है, तो आपको जो ये प्रोडक्ट है एमडीएफ का सिर्फ यही मशीन के अंदर लेके जाना है, बाकी का प्रोडक्ट आपका मशीन के अंदर नहीं जाएगा। अगला प्रोडक्ट है हमारा, जैसे कि मैं इंक बता रहा था आपको, इंक भी हमारे पास देखिए सौ एम एल में अगर आपको चाहिए तो सौ एम एल में भी आपको मिल जाएगी हमारे पास। इस तरीके से ट्राइसब का इंक है, ये ओरिजिनल सब्लिनोवा का इंक है हमारा, ये भी आपको मिल जाएगा। और अगर आपको इसी में आपको एक लीटर में चाहिए तो एक एक लीटर की भी अपने पास अवेलेबल मिल जाती है। अगर आप प्रिंटर अगर प्रिंटर की बात जैसे मैं बता देता हूँ एक बार इस वीडियो में भी, अगर आप एफ वन थर्टी लेते हैं, एल वन थर्टी लेते हैं, एल एट जीरो फाइव लेते हैं, एल वन एट डबल जीरो लेते हैं, तो आपको उनकी वारंटी नहीं मिलेगी अगर आप उसमें SUBLIMATION इंक डाल दोगे। लेकिन अगर आप एस सी एफ एक सौ तीस SUBLIMATION Printer अगर आप ये लेते हैं तो इसमें आपको एक साल की वारंटी मिलेगी, एक सेट का इंक मिलेगा और एक सौ पीसेस का पेपर का सेट भी आपको एफ वन थर्टी में मिलता है। इसमें जो इंक इस्तेमाल होती है ये होती है, ये अलग इंक आती है। अगर आपको ये वाली इंक डालोगे इसमें तो वो इंक नहीं चलेगी, इसके लिए आपको ये ओरिजिनल एप्सन की इंक लेनी पड़ती है। और एप्सन की ओरिजिनल इंक का मतलब ये नहीं कि इंक जेट की, एफ वन थर्टी की इंक अलग आती है। कोड मैं बताता हूँ T four nine P one, ये आपका कोड होता है, इसमें लिखा होता है कि कौन कौन से प्रिंटर में ये चल सकती है। तो आपको ओरिजिनल इंक ही लेनी पड़ेगी, ये ग्यारह सौ साढ़े ग्यारह सौ रुपये के करीब अपनी होती है, ठीक है। एमडीएफ के बारे में मैंने आपको बता दिया, मशीनों के बारे में मैंने काफ़ी आपको बता दिया है, कुशन्स वगैरह का है, कुशन्स को किस तरीके से प्रिंट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपको कुशन, एक कुशन उठा लेता हूँ मैं यहाँ से विदाउट प्रिंट, ये देखिए इस तरीके का कुशन है। तो ये कुशन क्या होता है, ये कुशन पूरा होता है लेकिन प्रिंटिंग आपका इस पैच में होता है। सिर्फ ये छोटा सा एरिया आपको दिया जाता है जिस पे आप प्रिंटिंग कर सकते हैं with the help of this machine, any of the machine, heat press machine we have available. यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी मशीनें अवेलेबल हैं, जितनी भी फ्लैट प्रेस मशीन है उन पे आप, इसमें क्या होता है, इसमें दो पार्ट में ये कुशन आता है। ये कुशन जो है ये दो पार्ट में आता है, फर अलग आता है, इसकी फिलिंग्स अलग आते हैं जिसको फिलर बोलते हैं हम, वो अलग आता है। तो वो उसका भी वीडियो हमारा ऑलरेडी डला हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है जी।
कैप की बात करूँ, कैप की मशीन भी अलग आती है और कैप की मशीन अलग तो आती आती है, और अगर आपको 5 in 1 चाहिए तो 5 in 1 में भी ये कैप की प्रेस अलग आती है, तो इसमें भी आप कैप प्रिंट कर सकते हैं। पार्ट सिर्फ पोर्शन यही होता है कैप प्रिंटिंग करने का, इससे ज़्यादा नहीं होता, सिर्फ इसी पार्ट पर आप कैप की प्रिंटिंग कर सकते हैं। चाबी के छल्ले की बात करूँ की चैन की, तो की चैन भी आपको क्या करना है, की चैन के आपको कटआउट्स हमारी तरफ से अवेलेबल करा दिए जाएंगे। इस की चैन का आपको साइज़ का प्रिंट निकालना है, इसके ऊपर आपको पेपर लगाना है, जो प्रिंट निकाला है वो लगाना है, पीछे करके टेप लगा देनी है, SUBLIMATION की टेप, और इस मशीन के अंदर आपको डाल देना है। इसका वीडियो भी पड़ा हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। ठीक है जी, क्वेश्चन का आपका हो गया। अब बात करें लैंप्स की, लैंप्स का वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है ऑलरेडी, वो भी देख सकते हो आप जाके हमारे चैनल पे, XPRESS PRINTING NOIDA पे। इसमें क्या होता है, इसमें आपको पीवीसी शीट जो है ये इसके साथ ही लैंप के साथ ही मिलती हैं, जो कि आपकी प्रिंटिंग होगी इस मशीन से, सिर्फ इस वाली से, हीट प्रेस से। अगर आप ये वाले पैड लोगे इसी से आपकी ये मशीन प्रिंट होगी। मग की बात करूं तो मग भी अपने पास काफ़ी वेराइटीज़ के अवेलेबल होते हैं, इस तरीके से मग वगैरह। अगर आपको मग प्रिंटिंग करना है तो मग आप इस मशीन से प्रिंट करेंगे। आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक का साइज़ आपको मेज़र करना है, जो 21 सेंटीमीटर के अप्रोक्स होता है। अगर अगर इस इसकी बात करूँ इसकी, तो आपको साढ़े दस सेंटीमीटर के करीब इसकी हाइट लेनी है। तो 21 सेंटीमीटर विड्थ, साढ़े दस सेंटीमीटर आपकी हाइट इसकी लेनी है। आपको प्रिंट निकालना है, पेपर लगाना है इसके ऊपर, यहाँ से आपको टेप लगानी है और मशीन के अंदर डाल देना है। टाइम टेम्परेचर आपकी शीट आपको ऑलरेडी शेयर कर दी जाएगी अगर आप हमसे मटेरियल परचेज करते हैं। ठीक है जी, मग का आपका हो गया पूरा का पूरा। अब बात करें बोतल की, काफ़ी लोगों का बोतल में डाउट ये रहता है, सर साइज़ बताइए। देखो साइज़ कैसे बताते हैं, मैं बताता हूँ आपको। प्लेन उठा के यहाँ से आपको क्या करना है, एक इंच टेप लेना है आपको, इंच टेप लेके आपको यहाँ पे रखना है और यहाँ से यहाँ तक आपको इंच टेप नापना है कि यहाँ से यहाँ तक कितना सेंटीमीटर है, इंचेज आ रहा है। सबसे पहले आपने विड्थ नापा, ठीक है, चौड़ाई नापी, फिर आपको हाइट नापनी है जितने पे आपको प्रिंटिंग करनी है वो नापनी है, उसके साइज का आपको प्रिंट आउट निकाला है कोरल ड्रॉ या फोटोशॉप से, किसी भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर को आप यूज़ कर सकते हैं। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको मशीन में लेके आना है और प्रिंटिंग आपको स्टार्ट कर देनी है। सब प्रोडक्ट की नियरली 80% प्रोडक्ट की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है। ग्लास फ्रेम की बात करूँ तो ग्लास फ्रेम में क्या होता है, पीछे की तरफ आपका पार्ट होता है, पीछे की तरफ आपको जितना ये साइज़ है उतना ही आपको प्रिंट आउट निकालना पड़ता है और आपको कुछ टेम्परेचर टाइमिंग रख के आपको इसको प्रिंट करना पड़ता है। इसमें आपको पॉजिटिव इमेज निकालनी पड़ती है, मिरर इमेज नहीं निकालनी, उल्टी इमेज नहीं निकालनी, सीधी इमेज निकालनी है, पीछे लगाना है और आपका ये प्रिंट इस पर हो जाएगा। इसका भी वीडियो मैंने बना रखा है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। ग्लास फ्रेम के नाम से इसका वीडियो है। ठीक है जी, अगला प्रोडक्ट आता है छः बाय आठ के एलईडी फ्रेम। एलईडी फ्रेम के आपको कटआउट्स आपको मिल जाएंगे, किस साइज में लेना है वो सारा कटआउट्स आपको अवेलेबल मिल जाएगा हमारे पास से, ये भी आप प्रिंट कर सकते हो जैसे आप नॉर्मल फ्रेम वगैरह प्रिंट करते हैं। ठीक है, अगला आइटम हमारा माउस पैड है। माउस पैड भी आपको जैसे टी शर्ट्स वगैरह प्रिंट करते हो ऐसे ही करना है, साइज नापना है सिर्फ माउस पैड का हमारी का कि इतना हाइट है इतना विड्थ है। ठीक है, आपको क्या करना है, इंच टेप आपको हमेशा अपने साथ रखनी है। अगर आप T-Shirt printing का बिजनेस कर रहे हैं तो आपको इंच टेप हमेशा साथ रखनी है। हर्ट बनाने में प्रॉब्लम होती है, हर्ट का पैच आपको दिया जाएगा। की चैन में प्रॉब्लम होती है, की चैन का आपको पैच साइज आपको दिया जाएगा, उसकी पीएचडी आपको शेयर कर दी जाएगी हमारी तरफ से। ठीक है जी, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से ये है आपका रिवॉल्विंग पेन स्टैंड, इसको भी आप प्रिंट कर सकते हो। ये किस तरीके से प्लेन आता है, ये प्लेन आता है, ये आपको सारे के सारे प्रिंट करने हैं, साइज़ आपको नापना है। जैसे इसका तीन बाय तीन इंच का इसका साइज़ है सिर्फ इसका प्रिंटिंग एरिया का, तो वो तीन बाय तीन इंच का आपको प्रिंट आउट निकालना है और इसके ऊपर आपको चिपका देना है, ठीक है। फ्रेम के बारे में मैंने बता दिया। बात करूं अगर रॉक फ्रेम की, तो पत्थर के फ्रेम आप कैसे कर सकते हो। पत्थर के फ्रेम का आपको क्या करना है, इसका यहाँ से लेके यहाँ से यहाँ तक आपको इसकी विड्थ मेजर करनी है, इंच टेप लेके जितना भी आपका विड्थ होता है। सपोज करो इसका छः इंच है, इसकी हाइट, इसकी विड्थ इसकी छः इंच है सपोज करो, तो इसको आप प्रिंट जो निकालना है वो निकालना है सवा छः इंच का, ठीक है। थोड़ा सा प्रिंट एक्स्ट्रा निकालना पड़ता है आपको, और हाइट भी आपको मेजर करनी है, विड्थ मेजर करनी है, आपको प्रिंट आउट निकालना है। फिर आपको पेपर इसके ऊपर लगाना है, मिरर में निकलेगा, पेपर ऊपर लगाना है और मशीन के अंदर रख देना है, टाइम टेम्परेचर आपको शेयर कर देंगे, ठीक है जी। ये आपका हो गया। अब रही बात प्लेट की, प्लेट आप अगर प्रिंट करना चाहते हैं इस मशीन से, तो आप जो प्लेट प्रिंट कर करना चाहते हैं, अगर आपकी इसकी अटैचमेंट इतनी चौड़ी है तो आप सिर्फ इतने एरिया पे ही प्रिंट कर सकते हो, इसके बाहर के एरिया पे प्रिंट नहीं कर सकते। अगर आपको बाहर का एरिया पे प्रिंट करना है तो आपको थ्री डी वैक्यूम मशीन की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि थ्री डी वैक्यूम मशीन की ज़रूरत कब पड़ती है आपको, ठीक है, वो आप उससे कर सकते हैं। बाकी के लव वगैरह के फ्रेम है वो सारे के सारे आपके फ्लैट मशीन इसी मशीन से आपके प्रिंट हो जाते हैं, ठीक है जी। अगर बात करूं यहाँ पे इसकी क्वेश्चंस की, तो क्वेश्चंस की भी पीएचडी आपको मिल जाएंगी। अगर आपको इस तरीके के टैडी क्वेश्चन चाहिए उसकी भी पीएचडी आपको मिल जाएगी हमारे पास से, ठीक है। अगर बात करूँ टी शर्ट्स की, तो टी शर्ट्स की रेंज भी अपने पास काफ़ी अवेलेबल है। टी शर्ट अगर आप SUBLIMATION जो प्रिंटिंग होती है, SUBLIMATION प्रिंटिंग आपकी पूरी की पूरी डार्क कलर पे प्रिंटिंग नहीं होती है, और आपके जो कॉटन के फैब्रिक हैं, कॉटन का जैसे आपका हंड्रेड परसेंट कॉटन हुआ, बायो वॉश हुआ, पीसी हुआ, उसके आपके लाइट फैब्रिक पे भी नहीं होगी और डार्क फैब्रिक पे, डार्क कलर पे भी नहीं होगी और लाइट कलर पे भी नहीं होगी। लेकिन अगर आप पॉलिस्टर लेते हैं, ये निर्मल लेते हैं, आप सरीना लेते हैं, ड्राई फिट लेते हैं, माइक्रो लेते हैं, तो उस पर आप लाइट कलर के कलर पे SUBLIMATION प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। कुछ कलर ऐसे होते हैं जैसे कि रेड कलर, उस पर आप ब्लैक कलर की प्रिंटिंग ही विजिबल होगी, SUBLIMATION हो जाएगा, लेकिन सिर्फ डार्क कलर ही होगा, जैसे कि ब्लैक कलर, उस पर आप प्रिंटिंग कर सकते हैं। और अगर बात करें कि जैसे अगर जैसे मैंने बताया आपको निर्मल वगैरह पे आप SUBLIMATION कर सकते हैं। और अगर बात करें हम कि भाई आपको डार्क कलर की टी शर्ट है, सपोज करो ब्लैक कलर की टी शर्ट है, उस पर आपको सिंगल कलर की प्रिंटिंग करनी है, व्हाइट कलर हो या फिर सिर्फ येलो कलर हो या फिर आपका रेड कलर हो, तो उसके लिए आपको जो रिक्वायरमेंट पड़ती है वो आती है प्लॉटर की। ये प्लॉटर होता है चौबीस इंच का, जेके ट्राइसब का ये प्लॉटर रहता है, ट्राइसब का प्लॉटर रहता है आपको ये पूरा का पूरा चौबीस इंच का। इसमें क्या होता है, विनाइल के रोल लगते हैं। इसमें दो प्लॉटर आते हैं आपके, कैमियो फोर बारह इंची का आता है और आपका जेके प्लॉटर ट्राइसब का आपका चौबीस इंची का आता है, ठीक है। तो ये दो प्लॉटर रिकमेंडेबल रहते हैं। ये काम कैसे करते हैं वो बताता हूँ। जैसे ये रोल है, व्हाइट कलर, ब्लैक कलर की टी शर्ट पे आपको व्हाइट कलर की प्रिंटिंग चाहिए, तो आप ये रोल उस मशीन के अंदर, प्लॉटर के अंदर लगाएंगे, कट करेंगे, सॉफ्टवेयर दे हम आपके हमारी तरफ से आपको दिया जाएगा, कट करेंगे और आपको इसको कटिंग करके इस मशीन के अंदर लेके आना है, तब आपका व्हाइट कलर प्रिंट होगा। किस तरीके से प्रिंट होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ सैंपल। ये देखिए इस तरीके से आपका सैंपल होता है, जैसे XPRESS PRINTING का प्रिंट कर रखा है। ये रोल है, ये आपका विनाइल रोल है, तो विनाइल रोल मैंने प्लॉटर से कट करा और आपका इसके ऊपर चिपका दिया। अब आप बोलोगे कि सर अगर आप इस पर मल्टी कलर करना चाहें ब्लैक पे इस तरीके से जैसे आपने कर रखा है मल्टी कलर, तो वो मल्टी कलर के लिए आपको डीटीएफ प्रिंटर की रिक्वायरमेंट पड़ती है। डीटीएफ प्रिंटर आपके एल एट जीरो फाइव और वन एट ज़ीरो आते हैं जो मॉडिफाई करके दिए जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं डीटीएफ प्रिंटर है दो एल एट ज़ीरो फाइव और L one eight double zero. इसमें क्या होता है, आप किसी भी कलर के टी शर्ट पे, सिर्फ मैं ब्लैक ही नहीं बोलूँगा, वैसे यूज़ में लोग बाग ज़्यादा है ब्लैक पे करते हैं, डार्क पे करते हैं, लेकिन अगर आप व्हाइट पे भी करना चाहते हैं तो स्टिकर उससे निकलेगा और आपका इस पे इस मशीन से चिपका जाएगा। मशीन सिर्फ प्रिंटर चेंज होएगा आपका, मशीन आपका वही रहेगा। अगर आप 5 in 1 है आपको 5 in 1 use कर सकते हैं, सोलह बाई चौबीस, पंद्रह बाई पंद्रह है तो आप वही यूज़ कर सकते हैं। तो विनाइल का बताया, डार्क शीट का वीडियो और डार्क फैब्रिक विनाइल का वीडियो ऑलरेडी हमारा जा चुका है। इस तरीके से डार्क फैब्रिक विनाइल होती है आपकी, इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। और डार्क शीट की बात करें तो डार्क शीट की ड्यूरेबिलिटी जो रहती है वो 10 से 15 वॉश की रहती है और नॉर्मल इंकजेट प्रिंटर से उसका प्रिंट निकलता है पॉजिटिव में। पॉजिटिव मतलब उल्टा इमेज नहीं निकलता, सीधा का सीधा इमेज आप निकालो, उसको पील ऑफ आपको करना है और आपको मशीन के अंदर रख के 10 से 12 सेकंड की आपको हीट देनी है तो वो आपका चिपक भी जाएगा। ठीक है, मैंने मशीन के बारे में आपको बता दिया कि मशीन की रेंज अपने पास काफ़ी अवेलेबल है, 5 in 1 की, 8 in 1 की, आपको पंद्रह बाई पंद्रह, सोलह बाई चौबीस, बैच मशीन, लेबल मशीन, आपको कैप मशीन, आपको क्या नाम है आपकी three D vacuum machine, machine के बारे में बताया, आप कोई सी भी मशीन ले सकते हो। ठीक है, प्रिंटर का मैंने आपको बताया पाँच, L eight zero five, L one eight double zero, L one three zero, F one thirty. ठीक है, ये पांच प्रिंटर आप यूज़ कर सकते हो कोई सी भी, जैसा आपका बजट है। सारे प्रिंटर अच्छे होते हैं, सिर्फ एल एक सौ तीस में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, बाकी के चार प्रिंटर में ज़्यादा प्रॉब्लम आता नहीं है, बाकी के प्रिंटर आपके परफेक्ट रहते हैं। Ink tape paper, ink tape paper आपके यही चलेंगे, इंक आपकी ये वाली चलेगी सब्लिनोवा की, अगर आप एफ वन थर्टी प्रिंटर नहीं लेते हैं, बाकी के चार लेते हैं तो आपकी सब्लिनोवा की इंक चलेगी आपकी ट्राइसब की। फिर आपका ये सब्लिमेशन टेप, इस टेप का फ़ायदा ये रहता है आपका, अगर आप कोई भी प्रिंटिंग करते हैं पेपर को, अगर इसमें सपोज करो इस मग के ऊपर आप पेपर लगा रहे हो तो उस पेपर को होल्ड करने के लिए टेप की जरूरत पड़ती है, जिसको हीट रेसिस्टेंस टेप बोलते हैं, सब्लिमेशन टेप बोलते हैं। ये पिघलती नहीं है, मशीन गर्म काफ़ी होती है। ठीक है जी, फिर आता है आपका सब्लिमेशन पेपर, ये ए फोर का पेपर है, ये आपका चलेगा F one thirty, L one thirty, L eight zero five, L one eight double zero और L one three double zero printer में आपका इससे बड़ा पेपर चलता है, जिसको ए थ्री साइज का पेपर अब बोलते हैं, तो वो आपका चलता है। तो T-Shirtprinting Business का मैंने आपको बता दिया है कि T-Shirtprinting Business में आपको एक मशीन की जरूरत पड़ती है हीट प्रेस की, वो ये वाली हो जाएगी, आप कोई सी भी ले सकते हो इसमें से जो सी आपको चाहिए। हीट प्रेस हो गई, प्रिंटर का भी बता दिया मैंने, इंक, टेप और पेपर, ये चीज़ें आपकी पाँच रहती हैं पूरी की पूरी, पांचों में से कोई सी भी आप चीज़ें ले सकते हैं। ठीक है, और दूसरी रहती है आपकी मटेरियल। मटेरियल आपका टी-शर्ट आपको चाहिए, बैग आपको चाहिए, कुशन आपको चाहिए, फ्रेम आपको चाहिए, सारी की सारी चीज़ें आपको हमारे पास मिल जाएगी। बाकी मैं आपको एक बार ऊपर भी लेके चलता हूँ जहाँ पे हमारा पूरा का पूरा स्टॉक अवेलेबल होता है, जहाँ पे हम पैकिंग करते हैं सारी की सारी चीज़ें। अगर आप T-Shirtprinting का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो अपने पास सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो यहाँ पे अपना स्टॉक है, जैसा कि मैं आपको बता रहा था नीचे कि को अगर आप पंद्रह बाई पंद्रह की मशीन लेते हैं, सोलह बाई चौबीस का 5 in 1, अगर आप कोई सी भी मशीन लेके चलते हैं तो अपना यहाँ पे स्टॉक आपको मिल जाएगा। पैकिंग की बात करूँ तो हमारी मास्टर पैकिंग आती है 10 पीसेस की इस तरीके से, जैसे आप देख सकते हैं ये नियॉन ग्रीन कलर है, पैरेट ग्रीन कलर इसको हम बोलते हैं। इसमें आपको एम साइज की 10 टी शर्टें मिलेंगी सिंगल कलर में और सिंगल साइज में आपको मिल जाएगी, और क्वालिटी भी आपको इसमें सेम की सेम मिल जाएगी। मास्टर पैकिंग इस तरीके की होती है। और दूसरी मास्टर पैकिंग हमारी 5 पीस की भी आती है, जैसे कि निर्मल नेट, डॉट नेट के नाम से हमारा ब्रांड है, ये डॉट नेट के नाम से आपको पाँच पैक, पाँच पीस मिलेंगे सिंगल साइज में और सिंगल कलर में, हमारे लेबल के साथ। लेबल आपको हमारा XPRESS PRINTING का ही मिलेगा, जो भी होगा टी शर्ट्स पे। किसी किसी पे हमारा टी शर्ट का नहीं होगा, जीएमसी का होगा, जो हमारी दोनों फर्म हमारी ही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना भी आप ऑर्डर करोगे, कोई भी पार्सल है आपका, कोई कुछ भी आपका, वो सारा का सारा यहीं से हमारा डिस्पैच होता है, यहीं पे हमारा स्टॉक है। अगर आप प्रिंटिंग का बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको मशीन मैंने नीचे बताया कि मशीन आप कौन सी लेने, कौन सी आपके यूज़ की होती है। 5 in 1 है, स्लाइडर है आपकी, हैवी ड्यूटी है आपकी, सोलह बाय चौबीस, पंद्रह बाय पंद्रह, जो सी भी आपको चाहिए वो आपको मिल जाएगी। अगर बात करूँ उन्हीं मशीन में जो जो प्रोडक्ट प्रिंट होते हैं वो, वो भी सारे के सारे आपको अपने पास अवेलेबल मिल जाएंगे। अंदर आइए, आप अंदर दिखा दो। यहाँ पे जैसे आप ऑनलाइन ऑर्डर्स वगैरह करते हैं वो इस तरीके से पार्सल है, प्रॉपर तरीके से पैकेजिंग हमारी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पैकिंग भी अच्छे तरीके से होती है, तो आपको एक भी डाउट करने की जरूरत नहीं है कि पार्सल सेफ आएगा कि नहीं आएगा। पार्सल आपको 100% सेफ ही मिलेगा। यहाँ पे आप देखिए कुशंस, कुशंस भी पंद्रह बाय पंद्रह, सोलह बाय चौबीस सारी की सारी मशीनों में आपके प्रिंट हो जाते हैं, ठीक है। अंदर आएंगे तो आपको जैसे कि मैं नीचे मग दिखाए थे तो मग्स का स्टॉक भी अपने पास आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मग्स वगैरह की चाहिए तो मग्स वगैरह मिल जाएंगे, शिपर बोतल्स वगैरह की अटैचमेंट उसमें आती है जो 5 in 1 में वो मिल जाएगी। शिपर मशीन की एक मशीन होती है वो उसमें प्रिंट हो जाएगी। मैजिक मिरर वगैरह है, वो सारी की सारी चीज़ें आपकी मिल जाएंगी, ठीक है। तो उसके भी चिंता करने का ज़रूरत नहीं है। टी शर्ट्स का मैं दिखा देता हूँ आपको, टी शर्ट का मैंने स्टार्टिंग में बताया तो टी शर्ट्स का भी हमारे पास भरपूर स्टॉक रहता है। और पीछे भी आप देख सकते हैं फ्रेम, फ्रेम भी आपको मिल जाएंगे हमारे पास। अभी मैं आपको एक फ्रेम निकाल के दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमारा फ्रेम होता है, इस तरीके से हमारे फ्रेम पे कोड्स वगैरह होते हैं। नीचे X T L F zero twenty six L E D collage frame, birthday का ये फ्रेम है, L E D six by eight inches का है, जो वन नाइन्टी रुपये का आपको अपने पास अवेलेबल मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी चीज़, कोई भी मशीन अगर आप परचेज करते हैं तो सारा का सारा मटीरियल, सारी की सारी मशीन, ट्रेनिंग, सपोर्ट, डिलीवरी, वो सारी की सारी आपको XPRESS PRINTING से मिल जाएंगी। अगर आप अपना एक प्रिंटिंग, T-Shirt Printing का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, 5 in 1 machine लोगे तो भी ये सारे प्रोडक्ट प्रिंट कर सकते हो, लेकिन अगर आप सोलह बाय चौबीस, पंद्रह बाय पंद्रह है तो आप सिर्फ फ्लैट आइटम प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। जैसा कि मैंने नीचे बताया था फ्लैट आइटम भी बहुत तरीके के होते हैं। इधर भी हमारा टी शर्ट्स का ही है, टी शर्ट्स आपको इधर भी हमारी मिल जाएंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग कलर की, अलग अलग साइजेस की हमारे पास सारी की सारी टी शर्ट अवेलेबल हमेशा रहती हैं। अगर आप अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो बेझिझक आप स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास है जिसमें आप बहुत अच्छा मार्जिन भी कमा सकते हैं। Ink, printer, machine, tape, material, सारी की सारी चीज़ें आपको XPRESS PRINTING में मिल जाएंगी। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर दे देना। ये वीडियो उन्हीं के लिए था जो नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं और जिनको समझ नहीं आता, क्योंकि हमारे पास बहुत कॉल्स आती हैं तो हम ऑन कॉल भी बता नहीं सकते कि कौन सी चीज़ आपको लेनी चाहिए, कौन सी मशीन आपके लिए है, तो इसीलिए वीडियो बनाया था। पसंद आया तो लाइक करिए, कमेंट कीजिएगा। अगर कोई अलग वीडियो किसी अलग पर्टिकुलर टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, सर इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए, मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगा। टाइम लगते ही मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, हफ्ते दस दिन में मेरी वीडियो भी आती रहती है। आप लोग काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी देते हैं, हमें व्यूज़ वगैरह भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं। बाकी वीडियो का मकसद हमारा ये रहता है ताकि आपकी हेल्प हो सके T-Shirt Printing Business में। अगर आपको कोई डाउट रहता है तो वीडियो ज़रूर देखा कीजिए। धन्यवाद।